आज हम बनाएंगे सुपर सॉफ्ट और टेस्टी दही वड़ा। देखिए है ना सॉफ्ट, ये मुंह में जाते ही घुल जाएंगे। Soft dahi vada बनाने के लिए मैं आपको कुछ टिप्स बताऊंगी जिससे कि आपके दही बड़े हमेशा सॉफ्ट बनेंगे। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। दही वड़ा बनाने के लिए मैंने 250 ग्राम भिगोया हुआ उड़द का दाल लिया है। इसे मैंने 5 घंटे के लिए पानी में भिगोया था और अब हम इसका दरदरा पेस्ट बना लेंगे। हमें पेस्ट को बारीक नहीं करना है। हम पेस्ट बनाते समय पानी का यूज कम करेंगे। अब पेस्ट बनाकर मैंने इसे एक बर्तन में निकाल लिया है और इसे 5 मिनट तक अच्छे से फेंटेंगे। बैटर को हमें इतना फेंटना है कि बैटर हल्का हो जाए और पानी में डालने पर ये पानी के ऊपर तैरने लगे। देखिए हम पानी में आपको बैटर डालकर दिखा रहे हैं। देखिए हमारा बैटर पानी के ऊपर तैर रहा है, यानी कि बैटर बड़े बनाने के लिए तैयार है। अब हम बैटर में कुछ मसालों को मिलाएंगे। 1/4 टीस्पून जीरा, हाफ इंच कद्दूकस किया हुआ अदरक और एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च और स्वाद के अनुसार नमक। इन्हें डालकर हम बैटर को एक बार फिर से मिला लेंगे। ध्यान रहे, बैटर को फेंटने के बाद ही हमें मसालों को मिलाना है, नहीं तो मिर्च से हाथों में जलन हो सकती है। बड़े बनाने से पहले हम हाथ को पानी में कुछ इस तरीके से डिप करेंगे और फिर बड़े बनाएंगे। ऐसा करने से बैटर हाथ से नहीं चिपकता है। और अब हमने कढ़ाई में तेल गरम होने के लिए रखा है और इसमें एक छोटा सा बड़ा डालकर चेक करेंगे कि तेल हमारा अच्छे से गर्म हुआ है या नहीं। तेल हमारा अच्छे से गर्म हो गया है और अब हम इसमें एक एक करके बड़े बनाते जाएंगे। ध्यान रहे, हमें गैस का फ्लेम मीडियम रखना है, इससे बड़े अंदर तक अच्छे से सीख जाएंगे। देखिए बड़े साइज में बढ़ गए हैं और अब हम इन्हें अलट पलट कर गोल्डन कलर आने तक fry कर लेंगे। सॉफ्ट और टेस्टी दही वड़ा बनाने के लिए टिप्स नंबर 1, Urad dal पीसते समय हमें पानी का यूज कम करना है ताकि बैटर पतला ना हो। अगर बैटर पतला हो जाएगा तो बड़े बनाने में दिक्कत आएंगी और अच्छे नहीं बनेंगे। टिप्स नंबर 2, दाल को हमें हल्का दरदरा पीसना है। टिप्स नंबर 3, बैटर को हमें अच्छे से फेंटना है ताकि बैटर हल्का हो जाए और जब हम इसे पानी में डालें तो ये पानी के ऊपर तैरने लगे। देखिए बड़े में गोल्डन कलर आ गए हैं और अब हम इन्हें निकाल लेंगे।
हमें ख़ास बात का ध्यान ये रखना है कि बड़े बनाते समय हमें गैस का फ्लेम लो या हाई नहीं रखना है। लो रखेंगे तो बड़े तेल ज़्यादा सोख लेंगे और हाई रखने से बड़े ऊपर से सिक जाएंगे और अंदर से कच्चे रह जाएंगे। इसी तरीके से हम बाकी के बचे हुए बैटर का भी बड़ा बना लेंगे। अब हमने एक बड़ा बर्तन में गरम पानी लिया है और इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे और इसे मिला लेंगे। Soft dahi vada बनाने का टिप्स नंबर फोर, हमें गैस को मीडियम फ्लेम पर ही रखना है ताकि बड़े अंदर से अच्छे से सीख जाएं। और अब मैं यहाँ पर एक बड़े तोड़ कर दिखा रही हूँ। बड़े में छोटे-छोटे होल नज़र आ रहे हैं, यानी कि बड़े सॉफ्ट बने हैं। और अब हम सभी बड़े को पानी में डाल देंगे और पानी में डालने के बाद हम इसके ऊपर कोई भारी प्लेट रखेंगे जिससे कि बड़े पानी के अंदर अच्छे से डूब जाए और पानी अच्छे से सोख ले। मैंने यहाँ पर प्लेट रखा है और प्लेट के ऊपर एक कटोरी को रख दिया है, इससे बड़े पानी में अच्छे से डूब गए हैं। पांचवा और आखिरी टिप्स, बड़े को गर्म पानी में ज़रूर डालिए। और अब हमने यहाँ पर 250 ग्राम दही लिया है। दही में मैंने एक चम्मच बूरा मिलाया है, आप चाहें तो पीसी हुई चीनी भी मिला सकते हैं। और दही को हम अच्छे से फेंट लेंगे। देखिए दही हमारा अच्छे से फेंट कर तैयार हो गया है। और अब हम बड़े को देखते हैं। बड़े भी अच्छे से पानी सोख लिए हैं और बड़े में जो एक्स्ट्रा पानी है उसे हम हल्के हाथों से दबाते हुए निकाल लेंगे। बड़े को हमें ज़्यादा नहीं दबाना है, नहीं तो ये टूट सकते हैं। अब हम चलते हैं इसे सर्व करने के लिए। सर्व करने के लिए हमने एक प्लेट लिया है और प्लेट में हम बड़े को रखेंगे। बड़े के ऊपर हम दही डालेंगे। बड़े सर्व करने से 10 मिनट पहले आप बड़े को दही में डिप करके रख सकते हैं। दही के बाद हम इसके ऊपर Imli ki Khatti mitthi chutney डालेंगे। फिर हम हरी चटनी डालेंगे। अब हम इसके ऊपर डालेंगे भुना हुआ जीरा पाउडर, थोड़ा सा काला नमक, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर और हम थोड़ा सा चाट मसाला डालेंगे। और फाइनली इसके ऊपर जाएगा थोड़ा सा Sev. अगर आपको ये पसंद है तो डाल ले, वरना आप इसे स्किप कर सकते हैं। देखिए हमारा Super Soft dahi vada बनकर तैयार है। अगर आपको ये दही बड़े की recipe पसंद आई होगी तो प्लीज़ video को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you.